आज हम इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से ये जानेंगे कि किस तरह के वाक्यों में off का प्रयोग किया जाता है, जहां पर से का सेंस हो। देखिए, किसी सतह से अलग होना, किससे? सतह से। जब कोई ऑब्जेक्ट किसी सतह से अलग होता है तो वहां पर off का प्रयोग किया जाता है। यह बात उदाहरण के माध्यम से आप बेहतर समझ पाएंगे। अभी देखिए, अगर मैं कहूं कि पेन को टेबल से उठा लो, कहां से उठा लो? टेबल से। तो देखिए, जब पेन को उठाया जाएगा तो वो टेबल की सतह से अलग होगा। तो यहां पर से के लिए off का यूज किया जाना चाहिए। इसी तरह माना मैं कहूं कि बंदर पेड़ से कूदा, तो पेड़ से कूदा, जब वो पेड़ से कूदेगा तो बंदर पेड़ की सतह को छोड़ेगा। तो पेड़ से, यहां पर से के लिए off का यूज होना चाहिए। ये बात हम अभी उदाहरण के माध्यम से बेहतर समझ पाएंगे। फिलहाल देखिए, वाहन से उतरने को गेट off कहते हैं, यह हम सभी जानते हैं। और जब विमान एयरपोर्ट से उड़ता है तो उड़ते वक्त उसको टेक off कहते हैं। ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि वाहन से उतरते वक्त आप वाहन की सतह को छोड़ते हैं और एयरपोर्ट से उड़ते वक्त विमान एयरपोर्ट की सतह को छोड़ता है। यही कॉन्सेप्ट है जिसकी वजह से off का प्रयोग किया जाता है। तो से के लिए off का प्रयोग किया जाना चाहिए इस तरह के वाक्यों में। अब देखिए, उदाहरण आपके सामने है। मैंने मोबाइल को बिस्तर से उठाया। जब मैं मोबाइल को बिस्तर से उठाऊंगा तो वो बिस्तर एक सतह है, उस सतह को वो छोड़ेगा। कौन छोड़ेगा? मोबाइल। तो ऑब्जेक्ट जब सतह को छोड़ता है और वहां पर से आता है किसी वाक्य में, तो off का प्रयोग किया जाना चाहिए, फ्रॉम का नहीं, क्योंकि हम अक्सर जानते हैं से के लिए फ्रॉम का यूज बड़ा कॉमन है, लेकिन यहां पर off का यूज करना सही ग्रामर है। I picked the mobile off the bed. बंदर पेड़ से कूदा। Monkey jumped off the tree. मैं स्क्रीन से धूल हटा रहा हूं। जब मैं धूल को हटाऊंगा तो धूल के पार्टिकल्स यानी धूल जो है वो स्क्रीन को, स्क्रीन की सतह को छोड़ेगा। I am wiping off the screen. तो यहां पर अक्सर हम फ्रॉम लगाते हैं, तो फ्रॉम नहीं बल्कि off लगना चाहिए, क्योंकि यहां पर सतह को छोड़ने की बात हो रही है। इसी तरह के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। टेबल से कप हटा दो, कप को टेबल से हटा दो। तो देखिए, जब कप को हटाया जाएगा तो वो टेबल की सतह को छोड़ेगा। Move the cup off the table. पत्ते पेड़ से गिर रहे हैं। Leaves are falling off the tree. वो बस से उतर रहा है। He is getting off the bus.